हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं यूटूब चैनल वैशनवी फ्री एजुकेशन क्लासेस फ्रेंड्स जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि आपको वैशनवी फ्री एजुकेशन चैनल पे एक दम बिलकुल फ्री में कम्प्लीट कोर्स करवाया जा रहा है और हर टॉप जो आपके एक्जाम में 100% बेनिफिट दिखाई देगा ठीक है तो जल्दी से पटापट से सभी लोग जुड़ जाएए क्लास में अपनी क्लास के रिस्टार्ट करते हैं आज हमें पढ़ना है क्या बरोक कला ठीक है तो बरोक कला से जितने भी पॉइंट बन सकते हैं जितन करने वाले हैं ठीक है तो जल्दी से सभी लोग जुड़ जाएए जिससे की क्लास स्टार्ट की जाए और सभी लोगों को गुड़ीवनिंग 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 देखे जो वैशनवी प्री एजुकेशन चैनल है यहाँ पर शाम को साथ बजे और रात मे नौ बजे यह दो टाइम आपकी क्लासे होती है तो आपको साथ बजे भी जुड़ना है रात में नौ बजे भी जुड़ना है ठीक है दो क्लासे होती है दो क्लासे आप लोग अच्छे से पहलिया करिए लगभग चीज़े आपको यहीं से एक्जाम में देखने को मिल जाए ठीक है चलिए class start करते हैं और जो बच्चे channel पे नए हैं जो बच्चे channel पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं किये हुए हैं तो फटा फट से कर लीजेगा जिससे की सारे notification आप तक time to time पहुझ चलिए start करते हैं तो स्टार्ट करते हैं बरोक कला से सबसे पहले पूछा जाएगा आप से कि ये जो बरोक कला है इसका time period क्या है तो याद रखना है इसका time period है आपका 1600 से लेकर सभी लोग छापते जाएंगे answer ठीक है हम जैसे ही पूछे question तुरंत आपका answer आना चाहिए तो इसका time period क्या है ये 1600 से लेकर 1800 AD इसका time period मिलता है फिर पूछ सकता है आप से कि इसका अर्थ क्या होता है जो ये बरोक है इसका मतलब क्या होता है तो याद रखना है इसका मतलब है भौड़े आकार का मोती क्या मतलब है इसका भौड़े आकार का मोती या फिर कहलीजे आव्यवस्थित रूप क क्या हमने बताया कि बरोग का जो टाइम पीरियड है वो 1600 से 1800 इसवी है और इसका मतलब क्या होता है शब्द का बरोग का भोड़े आकार का मोती या फिर आव्यवस्थित रोग ठीक है फिर आपसे पूश लेगा कि 1600 से 1800 इसवी तक यूरोप में जो प्रचलेती ये शैली है ये पहले न बदसूरत मानते थे इसको लोग ठीक है और ये फिर बाद में बहुत लोग प्री हुई थी ये याद रखना है जो बरोग कला है इसको पहले बहुत बदसूरत माना जाता था लेकिन बाद में धीरे धीरे बहुत लोग प्री होती चली गई और बरोग कला में धार् चित्रों के अलावा राजदर्बार के, सामाजिक जीवन के और व्यक्तियों के चित्र पर्याप्त मात्रा में बनने लगे थे। चित्रों के लिए जानी जाती है। पर पूछा जासकता है आपसे की मतलब जो फवारों का द्रश्य है वो किसमें चित्रित है। फवारों का द्रश्य तो आपको याद रखना है ये भी आपके बरोक कला में ही चित्रित है। बरोग शैली में भड़कीले और चमकदार रंगों का परियोग हुआ है इस शैली में चित्रकारों ने चित्रों में प्रकास तथा छाया का नाट की और मनोवैग्यानिक परियोग किया है ठीक है याद रखना है कैसे भड़कीले और चमकदार रंगों का प्रियोग हुआ है लिख देते हैं भड़कीले प्लस चमकदार रंगों का प्रियोग किया गया है ठीक है याद रखना है और इस शैली में चित्रकारों ने प्रकास और छाया का प्रकास और छाया का जो फाइक बन रहे हैं वो लिखे दे रहे हैं बाकि हम बोले दे रहे हैं आप समझाए दे रहे हैं और बरोग शैली के जो प्रणेता है बहुत पूछा जाता है बरोग शैली के प्रणेता कौन है तो याद रखना है आपको जो इसके प्रणेता है वो कौन है चापके बताओ जल्दी से जाते हैं के रा वेज्जियों केया वेज्जियों माने जाते हैं ठीक है याद रखना है और ब्रोक्क शयली का जो किष्ट데 चित्रकार है वो किसको माना जाता है जो सर्वत तरेश्ट मतलब क्या क्या बोला हमने सर्वस्रेष्ट जो चित्रकार माना जाता है सर्वस्रेष्ट चित्रकार माना जाता है वो कौन है तो याद रखना है रूबेंस को मानते हैं किसको मानते हैं हम रूबेंस को मानते हैं प्रणेता कौन हो गया कहरा वैज्जियो सर्वस्रेष्ट चित्रकार कौन हो गया रोबेंस हो गया ठीक的是 के कुछ प्रमक्षितरकार है वह ओन क्यूं से है टेक लेते हैं टीक yourselves यह बात हो गई मोला कि शित्रकार है वह कौन कौन है देख लेते है तो पहला तो के कैमडरीजियो थेकितेल यहीं सभी न देख लिया है दूसरे रेम्बरांट हो गए रेम्बरांट हो गए रेम्बरांट बोल दीजे चाहिए जो कुछ बोल दीजे वही चीज है पीटर पाल रूबेंस हो गए ठीक है अब एक एक करके हम इनको देख लेते हैं इनका टाइम पीरियड देख लेते हैं उनको अच्छे से समझ लेते हैं ठीक है चलिए तो प्रमुख कलाकार में सबसे पहले आते हैं कौन कहरा वैज्जियो आते हैं कहरे वैज्जियो आते हैं ठीक है चलिए समझ लेते हैं इसके बारे में इनका जो टाइम पीरियड है वो मि इनहोंने यथार्थ शैली में भी काम किया है और इतली का प्रशिद्द कलाकार था और इस MP3 के जो प्रमुख्ष चWouldn मेन मेन चीज़े बता रहे हैं कि भल ठीक है जो मेन मेन फैक्ट है ना उन्ही को बता रहे हैं तो इसके जो प्रमुक्षित्र है वो कौन कौन से हैं लिख लिजिए कुमारी की मृत्यू कुमारी की मृत्यू दूसरा लिख लिजिए इसा का दफन इसा का दफन और लिख लिजि वर्जिन ओफ वर्जिन ओफ वलिग्राम्स ठीक है और सेंट में एक सेकें ऊपर लिख देते हैं कहां लेकें जगह तो है यह नहीं चलिए यहां पर लिख देते हैं ठीक है प利क डां तो में चित्र हैं यह किसके हैं कैरा वेजेयोंllo के हैं फजी के ज़ो मेन में कि हिस्ट्री नहीं पढ़नी है जहां से क्वेस्टिन बने केवल हमें उतना ही पढ़ना है ठीक है चले आगे चलते हैं तो यह बात हो गई कहरा वेज्जियों के टाइम पीरियड बता दिया और इटली के हैं जंजीवर पर चित्र किया है उनके चित्र कौन-कौन से हैं यह सब 1240 में इनकी मृत्व हो जाती है तो इस तरह से इनका टाइम पीरियड देखने को मिलता है ठीक है और इनका जन में होता कहां है 1570 में जर्मिनी में होता है कहां होता है जर्मिनी में होता है याद रखना है और रूबेंस जो है न यह फ्लैमिस कलाकार है कैसे है यह फ्लैमिस क रूबैन्स ने बाइविल के विश्यों को मानोतावादी द्रश्टी से चित्रित किया है इनके चित्रों में काव का प्रभाव बहुत देखने को मिलता है और जो मतलब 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 इनके जो चित्र हुए है ना चित्र बनाने के लिए रूबेंस बहुत पेमस है मतलब जो मतलब क्या बोलते हैं उसको अरे अरे अना ब्रत्ताओं का जो चित्र बनता है ना इनके लिए बहुत पेमस है याद रखना है चलिए आगे चलते हैं लिख देते हैं अना ब्रत्ताओं का अना ब्रत्ताओं का जो चित्र है बनाने के लिए ये बहुत फेमस है याद रखना है अब इनके कुछ प्रमुक्ष चित्र है उनको देख लेते हैं प्रमुक्षित्र कौन कौन से हैं इनके जो प्रमुक्षित्र में आता है इसा का सूली से उतारा जाना आगे लिख देते हैं ठीक है इनका जो प्रमुक्षित्र है इसा का सूली से उतारा जाना सूली से उतारा जाना दूसरा लिख लीजिए इसा का क्रोसा रोहन यहीं लिख देते हैं ठीक है इसा का क्रोसा रोहन ग्रामीडों का नत्य रूबेन्स तथा उसकी पहली पत्नी यह सब इसके चित्र है ठीक है है और इसा का सूली सूतारा जाना हमें बता ही दिया है और कौन सा होगा पैरिस का निर्ण है पैरिस का निर्ण है लिख लीजिए फिर लिख लीजिए लूसिपस के कन्याओं का सील भंग, ये भी important है, लूसिपस के कन्याओं का कन्याओं, ये भाई, ये बहुत आ रहा है, एक सेकेंट साइलेंट में लगा दें हाँ, चलिए तो क्या बता दिया हमने, लूसिपस के कन्याओं का कन्याओं का सील भंग ठीक है ये भी एक चित्र है और नेच्स एक और लिख लिए शान्ती के वर्दान शान्ती के वर्दान ठीक है तो इस तरह से जो आपके ये चित्र हैं ये सब किसके हैं आपके पीटर पाल रूबेंस की? ठीक है आगे बढ़ते हैं अब next आते हैं आपके रेमरा ठीक है next आते हैं आपके कौन रेमरा आते हैं तो इनको देख लेते हैं इनके जो famous चित्र है वो क्या है सबसे पहले इनके जन्मे मृत्यू की बात कर लेते हैं ठीक है इनका जो जन्म होता है वो 1606 में होता है और मृत्यू होती है 1679 में ठीक है और 16-6 इसभी में कहां पर होता है याद रखना है होलन्ड का प्रशिद चित्रकार कौन है ऐसे भी पूह सकता है उल्ठा करके तो रैम्रा है ठीक है और रैम्रा जो है यह भरोक शैली का नाटकी चित्रण के लिए फेमस है यह कहे के लिए फेमस है यह यह आपके नाटकी चित्रण के लिए फेमस है याद रखना है और रेमरा के चित्रों का जो विशय है न वो आत्मे चित्र, व्यक्ति चित्र, समूह चित्र, धार्मिक कथानक ये सब इनके विशय हैं कौन-कौन से हैं लिख देते हैं आत्मे चित्र, व्यक्ति चित्र, एनके विशय हैं याद रखना है और धार्मिक खानक हो गई ये सब इनके चित्र हैं ठीक है? इन्होंने क्या बनाए है, 2000 लगभग जो है, 2000 क्या बनाए है, रेखा चित्र बनाए है, और 600 रंगीन चित्र बनाए है, याद रखना है, ठीक है, और चित्र कला में इस पॉट लाइट का प्रियोग किस ने किया है, याद रखना है, किस ने किया है, इस पॉट लाइट का प्र चित्र हैं, उनको देख लेते हैं, जो मेन-मेन फैक्ट है ना, उनको पढ़िये के वन, ठीक है, वालतों की हिस्ट्री पढ़ के, अपना खोपड़ा नहीं घुमाना है, है ना, हमें स्लेक्शन लेना है, तो स्लेक्शन के एक्वार्डिंग पढ़िये, तो इसके जो फेमस चि और और क्या हो सकता है सिडिंग्स हो सकता है सिडिंग्स ठीक है और जहाज निर्माता लिख लीजिए जहाज निर्माता और लिख लीजिए तीन पेंड संद मैथ्यू का बुलाबा हम थोड़ा स्पीड में लिख रहे हैं इसलिए राइटिंग पर मत जाएए ठीक राइटिंग तो बहुत अच्छी है आप लोग जानते ही है चलिए लेटी हुई लड़की लेटी हुई लड़की और एक और है इंपोर्टेंट है चिडिया को खाता सिंग ठीक है ये जो फेमस चित्र है ये सबी किसके हैं आपके रैमरा के है एक बार फिर से सुन लीजे रात्री का प्रहरी जो जिसको हम इंगलिस में दर नाइट वाच कहते हैं सिदिंग सो गया जहाज निर्माता तीन पेर संत मैथ्यो का पुलावा चिडिया खाता सिंग लेटी हुई लड़की ये सब किसके हैं आपके रैमरा के हैं अब आगे चलते हैं नेक्स्ट कलावकार पे थिकए देखेक क्लास पसंद आ रही हो तो लाइक शियरशाव कर लीजे फटार्फट से अब आते हैं ये जो है ये फ्रांस हॉल्स नंके बारे में समझे इनका जो यह जो है ना यह कहां के हैं सबसे पहले यह मतलब ये Holland के कलाकार है और France Hall जो है न ये व्यक्ति चित्रण में famous है किसके लिए famous है ये व्यक्ति चित्रण के लिए famous है याद रखना है और इनके जो famous चित्र है इनके बारे में जितना point पूँचा जा सकता है वो ही हम आपको बताए दे रहे हैं इसके जो प्रमुक्षित्र है न वो है हसने वाला घुर सवार लिख लिए इनके चित्र बतान है ठीक है हसने वाला घुर सवार दूसरा योरकंप और योरकंप और उसकी प्रेसी और लिख लीजे बस इतने ही दो ही लिख लीजे इंपोर्टेंट है बागी तो ऐसे ही है फिर अब एक चीज इसके बारे में याद करिए अलग से लिख देते हैं मुस्कुराता अस्वा रोही जो चित्र है ये वर्तमान में वॉलिस संग्रहाले लंदन में रखा गया है पहले ये लिखिए मुस्कुराता अस्वा रोही मुस्कुराता अस्वा रोही कहां पर रखा गया है इसको लंदन संग्रहाले में इसको रखा गया है ठीक है और फिर है जिपसी गर्ल ये बरोक कलाकार जो है फ्रांस हॉल्स की क्रती है कौन सी जिपसी गर्ल ठीक है ये भी जाता है जिप्सी गर्लू ठीक है तो ये थे फ्रांस होल्स आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो आजाते हैं अब कुछ जो एंके बरोुक कला से पूछे जाने वाले वो हमने आपको बता दिये अब यहां से कुछ पैक्ट जो है बताते हैं जो यह मतलब चलिए लिख देते हैं एक रे यार ये लिख नहीं रहा है चलिए हाँ वर्मियर जो है पूछा जाता है वर्मियर कहां का कहां का चित्रकार है वर्मियर एक चित्रकार है ये कहां का है पूछ लिया जाता है तो याद रखना है ये कहां का है Holland देश का है ठीक है दूसरा फैक्ट आप से पूछा जाएगा कि Wondike जो है ये Rubens का मित्र था कौन? Wondike किसका मित्र था? Rubens का मित्र था ठीक है Rubens का मित्र था याद रखना है Question ऐसे पूंच लेता है इसलिए ये थोड़ा सा हम अलग से लिखवाए दे रहे है ठीक है England की जो राजा Charles First है इन्होंने Wondike को राज चित्रकार नियुक्त किया था किसने? Charles First ने लिख लीजे Charles First ने इनको राज चित्रकार नियुक्त किया था याद रखना है ठीक है ये England की राजा है और Wondike का जो फेमस चित्र है न वो है काटे का मुकुट लिख देते हैं यहाँ पर अलग से इनका जो फेमस चित्र है न वो क्या है? काटे का मुकुट काटे का मुकुट और दूसरा लिख लीजे इसा के शव पर सोक इसा के शव पर सोक ये किसके चित्र है आपके? Wondike के हैं याद रखना है ठीक है? आगे बढ़ते हैं तो आगे आपसे पूँच लिया जाएगा कि मतलब मतलब पूँच लेगा कि मतलब कैसे भोलें हम इसको चली आगे चलते हैं बस इतना ही याद रखे ठीक है? लगभग क्वेशन आपके यहीं से मिल जाएंगे पांगी फालतू की चीज़ें हम नहीं पढ़नी है ठीक है? अच्छा चली एक पैक टॉर लिखवा देते हैं ठीक है? एक और लिख लिख लीजे बस यह पूछ लिए जाता है कभी-कभी ऐसा नहीं हो, यहीं पूछ लिए जाए आपके में तो आपके चड़ बैट है हमारी उपर फिर कि आपने तो बताया ही ने यह जो लॉरेंजो है ना यह एक चित्रकार भी है चित्रकार भी है साथ ही साथ मूर्तिकार भी है याद रखना है ये जो चित्र है ये सब किसके है लॉरेंजो के है याद रखना है ठीक है तो यहां से जो आपकी बरोक शैली है वो complete हो जाती है अब हम next जो class आएगी आपकी वहां पर हम क्या पढ़ेंगे आपका वहां हम पढ़ेंगे रोको को शैली ठीक है रोको को कला पढ़ेंगे तो ऐसे ही धीरे धीरे करके जो मतलब देखे यहां से कुछ ही point बनते हैं ऐसा नहीं है कि बनते नहीं है बनते हैं लेकिन जो main main बनते हैं उन्हीं को पढ़ लीजे ठीक है चलिए फिर मिलते हैं next class में और comment में जरूर बताना है कि आपको क्लास कैसी लगी ठीक है ऐसे ही आपकी रोको को शैली बता देंगे और भी जितनी भी मतलब शैलियां है रोमा पर मिलते हैं next class